हलो मित्रों जैमातादी मित्रों आज मितुन रासी वाले जातकों के लिए कैसा रहने वाला है आज का दिन वेपार करियर उनसे जुड़े बहुत सारे ऐसे पहलूओं के बारे में आपको बताएंगे जो कि आपके आने वाले दिनों को बहतर बनाने में काफी लापकारिसी दोंगे मित्रों आज आप कौन से छेतर में कारे करें जिसे कि आपको ज़्यादा सफलता आपके मान सम्मान इसकृती में विर्दी हो सके साथी साथ आप अपने कारेशेतर में बहतर परतस्वन कर सकें इसके लिए क्या करें और क्या ना करें मित्रों आज आपके जीवन में कौन सी समस्याओं का सामना आपको करना पड़ सकता है आपके जीवन में कौन सी कुछियां आने वाली हैं तत्था आपका लव लाइफ कैसा रहेगा वैपार कैसा चलेगा आपके करियर से समदित आपके बारे में जानकारिया बताएंगे तत्था आप उन सबी समस्याओं से कैसे चुटकारा पा सकते हो जिसे आप कई दिनों से फ्रेशानी में चल रहे हैं जानेंगे विश्टार से उससे पहले वीडियो को लाइक करके चेनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आपको रोजाना राशी फल समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बहतर बना सकें मित्रों आज मितुनरासी वाले जातकों को बताना चाहूंगा कि भाग आपका अच्छा साथ देगा तथा काम का अच्छे सम्मदित अच्छी सफलता प्राप्त होने की संभावना बन रही है माता पिता से सम्मदित आपके अच्छे हो सकते हैं तथा घर ग्रिहस्ती घर परिवार में एक दूसरे का सही योग प्राप्त हो सकता है कारि हो या फिर वैपार आपको इन्चे सम्मदित अच्छी सफलता प्राप्त होने की संभावना बनती दिखाई दे रही है मित्रों प्रेम संबंद तथा दामपत जीवन दोनों ही बहतर रिष्टिती में रहने के संभावना है इसलिए इन्हें और बहतर बनाने के लिए आपसी समा अंजस्य से बनाए रखना इस माह आपके लिए काफी अवस्यक होगा मित्रों वेवसाइक द्रिष्टी से आपको अच्छा लाप प्राप्त होंगे और आर्थिक लाप के लिए किया गया प्रियास सफल हो सकता है नोकरी पेसा लोगों को अस्तान परिवर्तन के साथ तरक्की मिल सकती है जिससे की आयमे विर्दी होगी मित्रों खास कर गले में जलन आखों में दर्द आ कमर के उपर उपरी जो हिस्से होते हैं उनमें मासपेसियों से समधित समस्याएं आपको हो सकती है इसलिए सावधानी रहें मित्रों आपको बताना चाहेंगे कि आर्थिक इस्तितियां आपके अनुकूल रहने की संभावना है आपके दोहारा धनला प्राप्तो होने का प्रयाज सफल होगा मित्रों इसलिए यदि आपको किसी तरह का धन्व प्राप्ति या आफसर्फ प्राप्त होना है तो उसे पुनता सुईकार करना चाहिए कारे से समंदित अच्छी सफलता प्राप्त होने की संभावना है मित्रों इसके साथ साथ आपको बताना चाहेंगे कि अपने आप पर भरोसा रखते हुए एक दूसरे के साथ सदेव खुश रहने का प्रियास करें दामपत्य जीवन अच्छा रहेगा जीवन साथी के साथ मदूर सम्मंद होने वाले हैं और आप जो हैं कहीं बाहरी की यात्रा कर सकते हैं आज आपको बताना चाहेंगे कि वेबसाइक छेतर में सफलता आपको मिलेगी कारुबार आपका अच्छा चलेगा और धनलाप की इस्तिती रहेगी कारी विष्टार की नई योजनाएं बना सकते हैं नोकरी में आगे बढ़ने के अवसर प्राप्त होने वाले हैं आज आपको जो है किसी नए कारी का सुभारम करना चाहते हैं तो उसके लिए आपका दिन आज उत्तम रहने वाला है आप क्योंकि भागया आपका पूरा-पूरा साथ दे रहा है जिसकी वज़ा से जिस भी छेतर में आप कारी करोगे उसमें आपको सफल होने से कोई भी नहीं रोक सकता आप आज अगर नया वेबसाइक शुरू करते हैं तो इसमें आपको भविस्य में काफी अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे आपके धन्दोलत में विर्दी होगी बैंक में आपकी बैंक मनी जो है सेविंग मनी वो कभी भी कम नहीं होगी आपको बताना चाहेंगे कि यही वेपार आपको भविस्य में अच्छी पहचान अच्छी पहचान उसके साथ मान इजज़त प्रतिष्टा भी दिलवाएगा मित्रों आपको बताना चाहेंगे कि यदि आप निवेस करना चाहते हैं और निवेस करने की यूजना आप बना चुके हैं तो ऐसे में जिस भी छेत्र में आप निवेस करना चाहते हैं उसके बारे में एक बार जांत पजाल अवर से कर लें पूरी तरह से उसकी जांत परताल करने के वाद ही आपको निवेस करना चाहिए इसके साथ साथ आपको बताना चाहेंगे कि आप आरते के सितियां सुद्रिड होंगी यदि आप निवेस का नजरिया बनाते हैं तो वो आपके लिए काफी अच्छा साबित हो सकता है इसके साथ साथ आपके जीवन में कुछ परिसानियों को भी लेकर आज आ रहा है जिन समस्याओं को आप जानने साते हैं आईए आपको बताते हैं कि आज जो है आपको किन परिसानियों का सामना करना पड़ सकता है यदि आप नोकरी करते हैं तो पोजिशन प्राप्त के लिहा शुरुवाती दोर में कुछ बाधाएं उत्पन होंगी राजनितिक में तनाव का माहूल हो सकता है संतान पक्ष या प्यार पक्ष में अनुकूल हो सकता है फिर भी यदा कदा तनाव कुण इस्तियां हो सकती है मित्रों बाहर की यात्रा इत्यादी कम होने की संभावना है यदि संभाव हो तो यात्राओं करने से आपको बचना चाहिए ताकि इस्तितियां आपके अनुकूल रहे दामपत्य जीवन को लेकर भी आप खुछ प्रेसानी रह सकती है जीवन साती के साथ तनाव उत्पन होने क संभावना बन रही है मित्रों इसके साथ साथ आपको बताना चाहेंगे कि आज आपको कोई ऐसी ख़बर मिलेगी ऐसी आपको खुछ खबरी मिलेगी जिन से कि आप फूल नहीं समाओगे उच्छा से भरा हुआ दिन रहेगा साम को थोड़ी सी ठकान आप महसूस कर सकते हैं इसके साथ साथ आपको बताना चाहेंगे कि आज का जो लखी नंबर आपका होने वाला है वो दो रहने वाला है और आपका भागे साली रंग जो है वो हरा रहने वाला है मित्रों आपको बताना चाहेंगे कि आज का दिन बहतर हो इसके लिए कमेंट बॉक्स में जैमा ताद झाल झाल